हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की जो रीडिंग है ये हम नए टॉपिक पे कर रहे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है कि क्या उन्होंने आपके बिना जीना सीख लिया है या फिर से आपके साथ जीना चाहते हैं। ठीक है, ये हमारा आज का टॉपिक है। कांटेक्ट में है, नो कांटेक्ट में है। मेरे ख्याल से ये जो रीडिंग है मैं बेसिकली नो कांटेक्ट वालों के बारे में ही सोच रही थी। अचानक से मुझे लगा कि आपके पर्सन के बारे में सोच रही थी। ठीक है, बहुत सारे जो है ना व्यूवर्स, उन्होंने जो कमेंट किया था उसके अनुसार से मैंने देखा तो मुझे लगा कि ये टॉपिक मुझे लगता है ना कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि नो कांटेक्ट में होने के बाद हर पर्सन यही सोचता है कि क्या उसने मेरे बिना जीना सीख लिया है या आ, वो जो है ना मुझे इग्नोर कर रहा है, मेरे पास आना ही नहीं चाहता है ना। तो यही हम आज की इस रीडिंग में देखने वाले हैं कि क्या उन्होंने आपके बिना जीना सीख लिया है या फिर से आपके साथ जीना चाहते हैं। ठीक, हमारा मेन टॉपिक ये रहने वाला है। टॉपिक आपको समझ में आ गया है। बहुत सारे लोगों की एनर्जीज को लेकर के मैं ये रीडिंग करने जा रही हूँ। सो I hope reading आप सबके साथ रेजोनेट करे। हमेशा की तरह बताना चाहूँगी कि ये एक जनरल रीडिंग है, ठीक, और जनरल रीडिंग है तो जनरल रीडिंग के जैसे ही लेना है आपको, ठीक है ना। ओके, सो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। Please universe guide me, please universe guide me, please guide me, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं, क्या उनके पर्सन ने उनके बिना जीना सीख लिया है, और अगर नहीं सीखा है तो कब तक आएंगे, है ना। ये भी तो हमें देखना है ना। चलो, अभी मेरी तबीयत सही है, ठीक है, ठीक है। आज मैंने आराम किया था दिन में भी, और मैंने आज पर्सनल रीडिंग भी शाम को करना स्टार्ट किया था। तो थोड़ा सा आराम होने के बाद से मैंने पर्सनल रीडिंग भी किया और अभी मैं वीडियो भी शूट कर रही हूँ। तो थोड़ा कभी कभी ज़्यादा वर्क हो जाता है ना, जिसकी वजह से मेरी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाती है। सो वही होता है कि ज़्यादा लोड लेने पे जो होता है ना, तबीयत ख़राब हो जाती है। Please guide me, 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 please guide me. The chariot. हम्म, तो यहाँ पे जो है पहला कार्ड मेरे पास आ गया है। चलो और कार्ड्स देखते हैं। Please guide me.
Six of cups, wow <laughs> KYA WO इनके बिना जीना सीख चुके हैं? Please guide me, please guide me. Two of wands, hmm, please guide me, please universe, please guide me. आज जो है ना मैंने, मैं दोनों डेक से ही कार्ड पहले निकालूंगी, उसके बाद मैं रीडिंग करूंगी, ठीक है, क्योंकि मुझे जो कार्ड्स हैं ना वो कुछ बता रहे हैं, तो मुझे लगता है कि और कार्ड्स निकालने चाहिए, उसके बाद मुझे जो है ना आपको बताना चाहिए। Okay, nine of cups, okay, please guide me. Three of cups, okay <laughs> very nice. KYA WO उन्होंने आपके बिना जीना सीख लिया है, ये हम देख रहे हैं। सो गाइज कार्ड्स मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ। ओके, मैंने कहा मैं दूसरे डेक से भी कार्ड निकालूंगी, सो मैं पहले दूसरे डेक से भी कार्ड निकालूंगी, उसके बाद मैं रीडिंग शुरू करूंगी, ठीक है। चलो, सिक्स ऑफ कप्स, ओहो <laughs> six of cups, six of cups, देख रहे हो गाइस कार्ड्स, वाओ कितनी खूबसूरत सी एनर्जी है। हम बने तुम बने एक दूजे के लिए, गाना सुना है आपने? यहाँ the wheel का कार्ड है। <laughs> ओके, प्लीज़ गाइड मी, क्या उन्होंने इनके बिना जीना सीख लिया है? Wow, the sun, <laughs> great, please guide me, please please guide me. Okay, queen of pentacles, last card निकालती हूँ मैं इस डेक से। चलो, six of swords, hmm, very nice. So guys सबसे पहले तो बताना चाहूँगी कि आज की रीडिंग में कोई भी नेगेटिव कार्ड नहीं आया है, सारे कार्ड जो हैं आज के हमारे सारे के सारे कार्ड्स पॉजिटिव कार्ड्स हैं, ठीक है। So bottom of the deck ले, देख लेते हैं, यहाँ पे किंग ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, सो इनको रखती हूँ मैं साइड में। ओके, तो चलो यहाँ देखते हैं कि साइन कौन-कौन सा है। तो यहाँ पे मेरे पास कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, एरीज, लियो, सैज है और टॉरस, वर्गो। ऐसे तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि व्हील का कार्ड है, तो व्हील के कार्ड में सारे ही एलिमेंट्स आ जाते हैं, ठीक है ना। तो सारे ही एलिमेंट्स हैं हमारे पास, ऐसा कोई एलिमेंट नहीं है जो कि नहीं है, ठीक। और यहाँ पे Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius, ठीक है, सारे ही एलिमेंट्स हैं। चलो स्टार्ट करते हैं रीडिंग को। सो गाइज देखो कार्ड जो है ना, मैं कार्ड को नहीं उठाऊंगी क्योंकि, अ, जो है ना, अ, लाइट कम हो जाएगी, ठीक। तो मैं आपको ऐसे ही समझा रही हूँ। तो यहाँ पे, अ, कार्ड यही मुझे बता रहे हैं कि क्या इन्होंने आपके बिना जीना सीख लिया है? तो देखो, इन्होंने आपके बिना जीना तो नहीं सीखा है, लेकिन ये अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं, ठीक है। अपनी ये ज़िंदगी में आ, देखो आ, मैं ये नहीं कह रही कि किसी और के साथ ये आगे बढ़ चुके हैं या बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं, नहीं। यहाँ पे इन्होंने आपके बिना जीना नहीं सीखा है, क्योंकि यहाँ पे अगर इस पर्सन ने जीना सीख लिया होता ना, तो सबसे पहले क्या होता कि यहाँ पे जो मेरे पास इतने पॉजिटिव कार्ड्स हैं, ठीक है, इतने ज़्यादा पॉजिटिव कार्ड्स हैं, वो नहीं आते मेरे पास, ठीक। लेकिन मेरे पास सारे ही कार्ड आए हैं क्या कि एक्शन एक्शन एक्शन। सो यहाँ पे कार्ड मुझे यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन जो है अभी इन्होंने जीना नहीं सीखा है और ये आपके पास वापस आना चाहते हैं, ठीक है, यहाँ एक्शन लेना चाहते हैं। मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग अपने सोलमेट कनेक्शन सोलमेट से डील कर रहे हैं, बहुत सारे लोग अपने ट्विन फ्लेम से डील कर रहे हैं, ठीक है। थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट हो सकती है और थर्ड पार्टी की वजह से ही आप दोनों का कनेक्शन कट हुआ था, ठीक। थर्ड पार्टी, थर्ड पार्टी कुछ भी हो सकता है। थर्ड पार्टी का मतलब ये है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है, कास्ट इश्यूज हो सकते हैं। यहाँ पे मुझे कास्ट इश्यूज भी दिख रहे थे, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ पे धर्म भी अलग-अलग हो सकता है आप लोगों का। और यहाँ पे बहुत सारे लोगों का मुझे ये भी दिख रहा है कि आ, उनकी फैमिली, मतलब कि आपकी फैमिली, आप उनकी फैमिली, किसी के फैमिली का मैटर भी हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। तो दोनों में से दोनों का मुझे थर्ड पार्टी सिचुएशन यही दिख रहा है कि इन सारी चीज़ों में से कुछ भी हो सकता है, ठीक। और अभी आपके पर्सन, अभी भी आपके पर्सन मैं कार्ड निकालूं तो यहाँ पे देख रहे हो ये एक्शन लेना चाहते हैं आपके लिए, ठीक है, आपके लिए आगे बढ़ना चाहते हैं। यानी कि क्या है, ये अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े तो हैं, यानी कि करियर में आगे बढ़े तो हैं, लेकिन क्या है, अपनी ज़िंदगी, अपनी लव लाइफ, अपनी पर्सनल लाइफ में ये पर्सन आगे नहीं बढ़ पाए हैं। और आगे नहीं बढ़ पाए हैं तो इसका मतलब ये है कि ये पर्सन जो है आपके पास रिटर्न आने की कोशिश करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड यही क्लियर कट में बता रहे हैं कि आपके जो पार्टनर है ना यहाँ पे, ये जल्द से जल्द चाहते हैं, क्या जल्द से जल्द चाहते हैं आपको प्रपोज़ल देना, आपके सामने प्रपोज़ल को रखना। ये पर्सन की चाहत यही हो रही है। और ये अपनी लाइफ में अगर आगे बढ़ गए होते ना गाइस, तो ये फिर दोबारा मुड़ के नहीं देखते, क्योंकि इन इनका एक आ, कहते हैं ना कि अपना एक अपनी लाइफ का अपना रूल होता है, तो इनकी भी लाइफ का एक अपना रूल है, क्योंकि ये पर्सन ईगो वाले हैं, है ना, ये पर्सन ईगो वाले हैं, इनमें ईगो बहुत ज़्यादा है। इनको देखो, किसी के पास कुछ होता है, किसी के पास कुछ नहीं होता है, फिर भी लोग ईगो करते हैं, है ना। पहले तो ईगो करना ही नहीं चाहिए ज़्यादा, है ना। तो यहाँ पे वही है कि आपके पर्सन का ईगो बहुत ज़्यादा है, गुस्सा बहुत ज़्यादा है, और उसकी वजह से ही आपके पर्सन का और आपका यहाँ पे ब्रेकअप भी हो गया था। तो यहाँ पे मुझे सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड जो है यही बता रहा है कि आपके पर्सन फिर से आपकी लाइफ में वापस आना चाहते हैं, ठीक है। पास्ट लाइफ से मतलब कि इन्हीं इसी पर्सन के साथ आपका कनेक्शन था ना, तो यहाँ पे तो यही कार्ड मुझे बता रहा है कि हाँ ये अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़े हैं, ये ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे, ये बढ़ेंगे, लेकिन क्या है ये आपके साथ आगे बढ़ेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ये राइट टाइम का भी वेट कर रहे हैं पर्सन, इनको राइट टाइम का भी वेट है। टू ऑफ वैंड्स का कार्ड है मेरे पास, तो ये पर्सन जो है ना इंतज़ार कर रहे हैं। क्या इंतज़ार? प्लानिंग चल रही है, फ्यूचर प्लानिंग चल रही है। आपके पर्सन फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं कि हाँ हम लोग ऐसे मिलेंगे, हम लोग, मैं उसको ये प्रपोज़ल दूंगा, उसको मिलूंगा तो गिफ्ट दूंगा, है ना। तो गिफ्ट्स वगैरह की भी प्लानिंग चल रही है। और एक प्रॉपर प्लानिंग जो होती है ना कि हम हमारे पार्टनर करते हैं, सरप्राइज़, है ना। तो यहाँ पे ये पर्सन प्लानिंग कर रहे हैं और मुझे लगता है ना कि आपके पर्सन के पास शायद दो चॉइसेस भी हैं, एक आप हो, एक उनकी फैमिली, या फिर कोई अदर पर्सन भी हो सकता है जिसमें से ये पर्सन अभी चूज़ नहीं कर पा रहे हो, लेकिन ये चूज़ आपको करना चाहते हैं, ठीक है। ये आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं, ये आपसे मिलना चाहते हैं। फ्यूचर में आगे बढ़ना जो होता है ना, एक फ्यूचर में मुझे आ, मैंने तय किया कि हाँ मुझे तो इसी पर्सन के साथ आगे बढ़ना है, तो आपके पर्सन ने ये प्लानिंग किया है फ्यूचर के लिए कि मुझे इसके साथ ही आगे बढ़ना है, ठीक। तो यहाँ पे ये है, ये अपनी ज़िंदगी में जो है ना आगे नहीं बढ़े हैं और ये फिर से वापस आना चाहते हैं आपकी लाइफ में। एस नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है, यानी कि देखो इस पर्सन ने बहुत कुछ समेटा है, बहुत कुछ, चाहे आपका लम्हा, आपका दिन कैसे गुजरा कैसे नहीं गुजरा वो अलग की बात है, लेकिन इस पर्सन ने अपने अंदर अप, अपने आप को खामोश रखा, ठीक है, खामोश रखा है। मुझे लगता है कि हो सकता है कि ये जो है ना लॉन्ग डिस्टेंस, यानी कि इनका जो काम होगा ना, हो सकता है कि इनका कोई बिजनेस होगा, ठीक है, या शिप पे जाते होंगे आते होंगे, ऐसा कुछ मुझे पानी को देख करके ऐसा फीलिंग आ रहा है, ठीक है। ऐसा मैंने अभी फील किया कि हाँ कुछ ऐसा है, ठीक। तो अपने आप में जो है ना इस पर्सन ने समेट के रखा है अपने दर्द को, अपनी तकलीफ़ को। काफ़ी मैच्योर पर्सन है और ये अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाए हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने सदा आपका इंतज़ार किया है, आपके साथ इन्होंने सपने देखे हैं, आपने जो है मैनिफेस्ट किया है इस पर्सन को, और इस मैनिफेस्टेशन की वजह से ये पर्सन किसी और के साथ खुशी नहीं रह पाते हैं। हमेशा जो है ना आपके बारे में ही सोचते रहते हैं, हमेशा जो है ना आपकी धुन में ये गुम रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन मुझे दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन जो है ना अपनी लाइफ में आगे ना बढ़ करके आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, यानी कि ये पर्सन फिर से वापस आना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, ठीक है, यहाँ पे सिक्स ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है। ये पास्ट की चीज़ों को देखो, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसे हमें भूलना पड़ता है, है ना।
तो वैसे ही आपके पर्सन भी सोच रहे हैं कि पास्ट की चीज़ों में अगर हम पड़े रहें और पास्ट को लेकर के ही हम अपनी ज़िंदगी तय करें ना, तो ये गलत होगा, है ना, क्योंकि हमें फ्यूचर भी तय करना है और उस पर्सन के साथ तय करना है जो हमारा है। तो यहाँ पे ये पर्सन यही सोच रहे हैं, फ्यूचर की प्लानिंग मैंने पहले भी कहा आपको कि फ्यूचर प्लानिंग हो रही है आपके पर्सन का। और ये जो है ना, मुझे लगता है कि ये इन्होंने ना खुद को बहुत हील किया है, बहुत ज़्यादा, और इन्होंने आप तक पहुंचने के लिए बहुत कुछ किया भी है। यानी कि कहें तो आपको पता होगा नहीं होगा, लेकिन आपके बारे में खोज खबर रखा है इस पर्सन ने। आ, हमेशा ही आ, आपके बारे में जानना चाहा है कि हाँ कैसे हो, कैसे नहीं हो, कहाँ हो, है ना। तो ये पर्सन जो है ना ऐसे हैं, ठीक। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि इस पर्सन ने जो है अपनी लाइफ का वो हिस्सा खाली रखा है सिर्फ आपके लिए, कहें तो अपना दिल, अपना दिमाग सिर्फ आपके लिए रखा है कि हाँ मुझे जो है ना एक रिलेशनशिप चाहिए, ज़रूर चाहिए, लेकिन किसके साथ चाहिए ये मैं तय करूँगा, है ना। तो इन्होंने तय किया है आपके साथ, क्योंकि ये आपसे प्यार करते हैं, आपके साथ इनका कनेक्शन फील होता है, इनको कनेक्शन फील होता है। क्या कनेक्शन फील होता है? सोलमेट कनेक्शन फील होता है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन फील होता है। कभी-कभी इनको लगता है कि कार्मिक सिचुएशन तो नहीं है, क्योंकि ये जो वक्त है, ये जो सेपरेशन टाइम है, ये पता नहीं कब ख़त्म होगा, कब ख़त्म नहीं होगा, हम तो तंग आ गए हैं, है ना। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है, दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है ना यहाँ पे टाइम चेंज होने का भी वेट कर रहे हैं। मैंने कहा ना कि ये पर्सन वेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये पर्सन फिर अगेन मैं कहूँगी कि ये उस टाइम का वेट कर रहे हैं जिस वक्त आप दोनों का मिलन होगा, है ना। और ये पर्सन जो है अपनी लाइफ में कभी इनको लगता है कि अपनी लाइफ में मैं आगे बढ़ ही नहीं पाऊँगा, मुझे सपोर्ट की ज़रूरत है, और वो सपोर्ट हो आप, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, द सन का कार्ड है, देख रहे हो ना, द सन का कार्ड। द सन का कार्ड मुझे क्लियर बता रहा है कि आपके पर्सन जो है यहाँ पे आपके साथ ये सपने देखते हैं, ठीक है। आपके साथ आपको आप तो एक बहुत ही सपोर्टिव पर्सन हो, इनको बहुत ज़्यादा आपने सपोर्ट किया है और आगे भी करोगे, इस पर्सन को पूरा भरोसा है, ठीक। तो यहाँ पे ये पर्सन जो है ना आपके साथ ही आगे बढ़ना चाहते हैं, किसी और के साथ तो आगे बढ़ने का सवाल ही नहीं है इस पर्सन की लाइफ में, क्योंकि ये पर्सन फिर से वापस आना चाहते हैं, चाहे कितनी भी दूरियां हों आप दोनों के बीच में, लेकिन ये ये सफ़र तय करके ये पर्सन तो आ रहे हैं ना आपके पास, आपके दरमियाँ तो आ रहे हैं ना। तो यहाँ पे द सन का कार्ड है, यानी कि आप दोनों के बीच में सब चीज़ सही होगा, सब चीज़ सही होगा, ठीक। यहाँ पे क्वीन भी है, queen of pentacles. Queen of pentacles मतलब कि आपकी जो एनर्जी है, आपकी जो खूबसूरती है, आपकी जो अदाएँ हैं, आपके पर्सन को और जो है अपने तरफ अट्रैक्ट करती है, ठीक। और इसकी वजह से ये जो है ना यहाँ पे ये पर्सन वापस आएंगे आपके पास। ये अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े ही नहीं है, कभी बढ़ना चाहा लेकिन शायद नहीं बढ़ पाए, है ना। तो यहाँ पे प्रॉब्लम यही है कि ये अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाए हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे कार्ड मुझे यही बता रहे हैं कि ये पर्सन आने की भी प्लानिंग कर रहे हैं, ठीक। सो चलो रीडिंग्स यहाँ पे दूसरे डेक से भी मैं कार्ड निकालती हूँ, ठीक है। थोड़ी सी रीडिंग देखो जिनको बोरिंग लगती है, मैंने कहा है, एक कमेंट आया था मुझे कि रीडिंग बहुत लंबी बनाती हैं आप, तो बोरिंग लगने लगती है। देखो बोरिंग लगती है, आप उसी टाइम रीडिंग को छोड़ दो, है ना, क्योंकि जिसमें इंटरेस्ट ना आए उसको देखना या उसके साथ समय बिताना जो है ना इन यहाँ पे बेकार है, ठीक है ना। तो अगर आपको बोरिंग लगता है उसी वक्त रीडिंग ख़त्म करो, उसी वक्त छोड़ दो, है ना। कोई मैटर नहीं करता कि आ, क्या है रीडिंग में, जब आपका दिल ही नहीं लग रहा है, है ना। जब इंटरेस्ट, जिसमें इंटरेस्ट आए ना वही करना चाहिए, मुझे जहाँ तक लगता है। <laughs> और क्योंकि बहुत सारे लोग ही ज़्यादा बड़ी बड़ी रीडिंग मेरी पसंद करते हैं, तो मुझे सबका ख्याल रखना है। अगर आपको लगता है तो आप छोड़ दीजिए, और और अगर देखना है तो स्पीड बढ़ा लीजिए, है ना, यही आपके पास चारा है। Moment, choices and decisions, okay, please guide me. Okay, hmm, okay okay okay, चलो कोई दिक्कत नहीं है, चूज़ वाइजली, ओके। चलो गाइस, यहाँ पे जो कार्ड्स हैं मेरे पास ये मुझे क्या बता रहे हैं, तो यहाँ पे आ, मुझे ये दिख रहा है कि आपके पर्सन के पास शायद अभी कोई चॉइस है, ठीक है, अभी भी कोई चॉइस है इनकी लाइफ में। कहें तो मैंने पहले भी कहा ना कि इनके पास दो चीज़ें हैं, है ना, इनको डिसाइड करना है। तो यहाँ पे इनके पास मुझे दिख रहा है कि ये इतने सारे दरवाजे हैं, आप लोग देख रहे हो ना कार्ड्स में, दरवाजे तो बहुत है, लेकिन इसमें किस दरवाजे में जाए कि इनकी खुशी वहाँ पे मिले, है ना। तो ये पर्सन को क्लियर होना चाहिए, जो कि यहाँ पे ये पर्सन मुझे क्लियर होते हुए नहीं दिख रहे हैं, ठीक है। ये भी अभी भी इनको कन्फ्यूज़न हो रहा है <laughs> ठीक है, कि क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या करूँ क्या नहीं करूँ, क्या करूँ, है ना। तो क्या होता है ना कि हमारे पास ऑप्शंस ज़्यादा रहते हैं, तो ये कोई भी पर्सन हो, कोई भी पर्सन हो, कंफ्यूज हो जाएगा, है ना। जब उसके पास एक से एक बेहतर ऑप्शन हो ना, तो कोई भी कंफ्यूज हो जाता है। तो ये जो है ना मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है यहाँ पे अभी भी कंफ्यूज हैं आपको लेकर के, आपके आपके लिए लेकर के बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं डिसीज़न लेने के लिए कि क्या डिसीज़न सही रहेगा, है ना। तो हालांकि ये पर्सन बहुत ज़्यादा जो है ना एफर्ट्स डाल रहे हैं, डिटर्मिनेशन यहाँ पे मुझे दिख रहा है ना कि यहाँ पे ये पर्सन जो है ना आ, देखो ये जगलिंग भी चल रही है यहाँ पे। मैंने कहा ना कि जगलिंग चल रही है, यानी कि इनकी सिचुएशन ही कुछ ऐसी है। एक होता है ना, एक पॉइंट होता है कि नहीं मुझे ये पसंद है ना तो मुझे यही चाहिए, है ना, तो वो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे आगे का कार्ड मुझे ये बता रहा है कि आप दोनों के बीच में मैंने कहा कि थर्ड पार्टी सिचुएशन है, ठीक है। और थर्ड पार्टी की वजह से यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और बहुत फिज़िकल प्रेशर भी आ रहा है मुझे, जहाँ तक कार्ड्स बता रहे हैं आपके पर्सन पे। हो सकता है कि ये पर्सन मैरिड हो और मैरिड होने के बाद भी ये पर्सन अपनी ज़िंदगी में जो है ना यहाँ पे बहुत तंग है, अपनी बीवी से, अपने हस्बैंड से, अपने बच्चे से, है ना। तो वो खुशी मिल नहीं रही है इस पर्सन को और वो खुशी जो है ना आप दे सकते हो, ठीक। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है। तो यहाँ कार्ड ये बता रहे हैं कि ये पर्सन हालांकि डिवाइन पे भरोसा किए हुए है और ये जो है ना वहाँ कहते हैं ना कि अपने आप को हील करने की भी कोशिश कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं। यहाँ पे ये पर्सन इतने ज़्यादा परेशान हो हो गए हैं, मतलब कि ये जो कहते हैं ना कि देखो हमारे ज़िंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव आते हैं और इस पर्सन के भी ज़िंदगी में उतार चढ़ाव बहुत आए हैं। और यहाँ पे ये पर्सन बहुत ज़्यादा ड्रिंकिंग, बहुत जो है ना यहाँ पे देखो नशीली चीज़ों का यहाँ पे ना आ, सेवन हो रहा है आपके पर्सन के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ मैं यही देख पा रही हूँ कि बहुत कोशिश करने के बाद भी शायद इनको कुछ किसी चीज़ में सक्सेस नहीं मिल रही है, ठीक है। और अपने शायद आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं लेकिन कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, है ना। तो इस वजह से भी इनको जो है ना तकलीफ़ हो रही है, दर्द हो रहा है। लेकिन यहाँ पे मैं देखूँ ना तो ये पर्सन जो है ना चूज़ करेंगे आपको ही, ठीक है। कन्फ्यूज़न जो है इनके पास चॉइसेस है, देख रहे हो तो मेरे पास दो तीन कार्ड है जो बता रहे हैं कि कन्फ्यूज़न बहुत है। तो ये हमेशा आ, मतलब कि ये जो है ना एक कहते हैं ना कि माइंड लगाएंगे, दिल लगाएंगे, दोनों को दिल और दिमाग से दोनों से सोचेंगे तो इनको पता चलेगा ना कि हाँ इनकी लाइफ में क्या है, है ना, क्या है, मतलब कि क्या इनके लिए सही है, ठीक है। तो मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये आपको चूज़ करेंगे, आपके बारे में ज़्यादा सोचेंगे और आपके लिए जो है ना यहाँ पे ये डिसीज़न लेंगे, ठीक है, आपके लिए स्टैंड लेंगे। और यहाँ यही दिख रहा है कि ये पर्सन कब तक वापस आ जाएंगे, कब तक ये जो है ना अपना अपना प्यार मोहब्बत लेकर के फिर से आपकी ज़िंदगी में वापस आएंगे। तो यहाँ मुझे ये दिख रहा है कार्ड का कि नंबर जो है ना यहाँ पे मेरे पास six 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 days six week six month, ठीक है। सिक्स नंबर के मेरे पास ज़्यादा कार्ड्स हैं, सो six days six week six month लग सकते हैं यहाँ पे आपके पर्सन को आपकी ज़िंदगी में दोबारा से हर वो खुशी, हर वो, वो, वो प्यार जो आप दोनों के रिलेशनशिप में पहले हुआ करता था, ठीक है। तो ये ज़िंदगी में अपने आगे नहीं बढ़े हैं, ये आपको आपके साथ ही आगे बढ़ेंगे, ठीक। और यहीं पे ये हमारी रीडिंग यहीं पे हम ख़त्म करते हैं। सो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट रीडिंग में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमेशा खुश रहिए। बाय।